सो ये गाइज, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। तो आज हम प्रैक्टिस सेट 35 लेके आए हैं। पिछले दो दिन से हम वीडियो अपलोड नहीं कर पाए क्योंकि जो फेस्टिवल आया हुआ था उसमें हम घर चले गए थे। तो आज हम आए हैं, तो आज हम gk gs का सेट लेके आए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। प्रत्येक क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरह से आप लोग देखिएगा और समझिएगा, इसके साथ जो एक्स्ट्रा फैक्ट बताएंगे आप उसे याद करने की कोशिश कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है कि मयूर सिंहासन, जिसे तख्त ए ताउस भी कहा जाता है, किस नाम के साथ संबंध है? मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है हिस्ट्री से, मयूर सिंहासन। इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम बता रहे हैं, आप लोग ध्यान से देखिए। मयूर सिंहासन जिसे तख्त ए ताउस भी कहा जाता है, पहला क्वेश्चन बनेगा इसके संस्थापक कौन थे? मयूर सिंहासन के संस्थापक, ये संस्थापक है, है ना, तो आकर अच्छा संस्थापक, मयूर सिंहासन के संस्थापक थे शाहजहां, मुगल शासक शाहजहां थे मयूर सिंहासन के संस्थापक। कहा जाता है कि जितना खर्च ताजमहल को बनाने में नहीं हुआ उससे कितना गुना अधिक खर्च उसका मयूर सिंहासन को बनाने में हुआ था। वो कोहिनूर का हीरा उसका सिंहासन के ऊपर में लगा था, दोनों तरफ मोर था और बीच में कोहिनूर का हीरा था, है ना। तो मयूर सिंहासन को बनाने में बहुत ज़्यादा खर्च हुआ था। ताजमहल से कितना गुना, उस उतना रुपया से ना तीन चार ताजमहल बन जाता। आप सोचिए कितना ज़्यादा खर्चा किया होगा वो अपनों सिंहासन बनाने, मयूर सिंहासन। संस्थापक शाहजहाँ थे। और इसके वास्तुकार कौन थे? वास्तुकार जो बनाए थे वो बेबादल खां, बेबादल, बेबादल खां। बहुत बार एग्जाम में पूछा है कि मयूर सिंहासन के जो वास्तुकार थे वे कौन थे? बेबादल खां थे। और संस्थापक कौन थे? शाहजहां थे। दोनों बातों को याद रखना है आपको। और मयूर सिंहासन पर बैठने वाला पहला शासक, मयूर सिंहासन, इस क्वेश्चन से मतलब मयूर सिंहासन जितना भी क्वेश्चन बनेगा हम सबको लिखाएंगे, आप लोग देखते चलिएगा। मयूर सिंहासन पर बैठने वाला पहला शासक और मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम शासक, ये दोनों बातों को आपको याद रखना है। और पहला शासक थे शाहजहां, मयूर सिंहासन पर बैठने वाले पहला शासक शाहजहां थे। और अंतिम शासक कौन थे? मोहम्मद शाह रंगीला, मोहम्मद शाह रंगीला। इस बात को भी आपको याद रखना है कि मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम शासक कौन था? मोहम्मद शाह रंगीला। और पहला शासक था शाहजहां। और इसका आंसर तो क्या हो जाएगा? बाबर होगा, नहीं होगा, अकबर होगा, नहीं, जहांगीर होगा, नहीं। इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, शाहजहां के द्वारा स्थापना किया गया था मयूर सिंहासन का। इस बात को आपको याद रखना। और सत्रह सौ उनचालीस में नादिर शाह आक्रमण करके इसे ले गए थे। उस समय मोहम्मद शाह रंगीला भी बहुत बूढ़े हो चुके थे, उतना योग्य नहीं थे, जिसे हराकर नादिर शाह ईरान के से आए थे और मयूर सिंहासन को लेके चले गए थे। इस बात को आपको याद रखना है। तो ये पहला क्वेश्चन था, जितने भी क्वेश्चन बनाए थे इस क्वेश्चन से रिलेटेड सभी को बता दिए, आप सभी को याद रखिएगा। नेक्स्ट है मंदिर, मंदिरों की उत्तरी शैली किस रूप में जानी जाती है? बता दें मंदिर निर्माण की तीन शैली है। एक पेज ही ले लेते हैं, न्यू पेज है ना, ताकि बताने में अच्छा रहेगा। मंदिर निर्माण की तीन शैली, ए रुक जा, ये कहाँ से आ जाता है? उत्तर भारत, मध्य भारत, उसके बाद दक्षिण भारत, ये तीनों को आपको याद रखना। उत्तर भारत में मंदिर निर्माण की शैली कहे जाते हैं नागर शैली, उत्तर भारत में नागर शैली, मध्य भारत में बेसर शैली, मध्य भारत में बेसर शैली, बेसर शैली, उत्तर भारत में नागर शैली, मध्य भारत में बेसर शैली, दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली, दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली। तो ये तीनों पॉइंट को आपको याद रखना है कि उत्तर भारत में मंदिर निर्माण की शैली नागर शैली, मध्य भारत में मंदिर निर्माण की शैली बेसर शैली, ये बेजर हो गया यहाँ, यहाँ बेसर होता है ना, मिस्टेक सॉरी, बेसर शैली, और दक्षिण भारत में मंदिर निर्माण की शैली द्रविड़ शैली। ये तीनों शैली को आपको याद रखना है। उत्तर भारत में नागर शैली, मध्य भारत में बेसर शैली, दक्षिण भारत में द्रविड़ शैली। आप आइए क्वेश्चन में, क्वेश्चन का रहा है कि मंदिरों की जो उत्तरी शैली है, मंदिर निर्माण की उत्तरी शैली को क्या नाम जाना, क्या किस नाम से जाना जाता है? तो बता दिए अभी कि उत्तरी भारत के, उत्तर भारत में मंदिर निर्माण की शैली कौन से है? नागर शैली। कौन सी शैली? नागर शैली। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा <clears throat> नागर शैली, ये उत्तर भारत है। अगर मध्य भारत पूछता, मध्य भारत पूछता तो बेसर शैली, और द्रविड़ शैली है दक्षिण भारत। ये तीनों शैली को आपको याद रखना, उत्तर मध्य दक्षिण। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि मीनाक्षी मंदिर जो है वो कहाँ पे स्थित है? मंदिर है मीनाक्षी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया गया है कि जो मीनाक्षी मंदिर है ये किस राज्य में है और हाँ किस राज्य के किस शहर में, बता दिए तमिलनाडु में है। राज्य भी कभी पूछ लिया जाता है, कभी शहर भी पूछ लिया जाता है। तमिलनाडु में, तमिलनाडु के मदुरई में, तमिलनाडु के मदुरई में, जो कि पांड्य वंश की राजधानी थी मदुरई। इस बात को आपको याद रखना है। मीनाक्षी मंदिर कहाँ है? तमिलनाडु में, और तमिलनाडु में कहाँ? मदुरई में। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मदुरई। अब बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि जो मदुरै है, जिसमें तमिलनाडु, जो तमिलनाडु जो मीनाक्षी मंदिर है मदुरई शहर में, ये मदुरई किस नदी के किनारे स्थित है? किस नदी के किनारे? तो बता दे मदुरई ये वैगई नदी के किनारे स्थित है। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा है कि मदुरई किस नदी के किनारे है? वैगई नदी के किनारे, और मदुरई में ही मीनाक्षी मंदिर है, और ये कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। तो सारे फैक्ट को आपको याद रखना है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि जो अजंता की गुफा है उसमें किसका चित्रण किया गया अजंता की गुफा में? तो बता दें जो अजंता की गुफा है, पहली बात यह है कहाँ पे? तो यह महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। अजंता की गुफा और एलोरा की गुफा, ये दोनों एग्जाम में पूछा जाता है कि एलोरा की गुफा हुआ और अजंता की गुफा हुआ ये किस स्टेट में है? तो ये महाराष्ट्र में है। और ये इस क्वेश्चन में ही कह रहा है कि अजंता की जो गुफा है उसमें किसका चित्रण है? पंचतंत्र का, रामायण का या जातक कथाओं का, महाभारत का? तो बता दें इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा जातक कथाओं का। जो गौतम बुद्ध थे, बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? गौतम बुद्ध। तो गौतम बुद्ध के पूर्व जन्म की जो कहानी थी वो सब सभी किसमें है? जातक कथा में। गौतम बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानी, पूर्व जन्म के बारे में जो भी बात है कहेंगे हैं जातक कथा में। और जातक कथा का चित्रण कहाँ पे किया गया है? तो अजंता की गुफा में। और अजंता की गुफा कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। तो सारे पॉइंट को रिलेट करके आपको याद करना है। पंचतंत्र के लेखक कौन है?
विष्णु शर्मा। पंचतंत्र के लेखक कौन है? विष्णु शर्मा। और रामायण के महर्षि वाल्मीकि, रामायण के महर्षि वाल्मीकि, ये तो आप सभी को पता ही होगा, महर्षि वाल्मीकि ये लो है। और महाभारत का पता है वेद व्यास, महाभारत का वेद व्यास। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम किसने चलाया था? तो बता दें राजस्व सुधारों को सर्वप्रथम यहाँ पे दिल्ली सल्तनत के सभी शासक हैं, गयासुद्दीन तुगलक जो कि तुगलक वंश के संस्थापक थे, अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज तुगलक और मोहम्मद बिन तुगलक। तो बता दें इसका सही आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। और इन्होंने ही पहली बार अस्थायी सेना को रखा था। पहली बार अस्थायी सेना को किसने रखा था? अलाउद्दीन खिलजी। और बाजार नियंत्रण प्रणाली जो शुरुआत किया गया था, बाजार नियंत्रण बाजार नियंत्रण प्रणाली, वो इसलिए बाजार नियंत्रण प्रणाली को शुरू किया गया था क्योंकि जो अस्थायी सेना सबसे पहली बार रखा था तो उस सेना के लिए भरण पोषण के लिए खाना चाहिए ना, तो खाना कहाँ से मिलेगा? बाजार से मिलेगा। इसलिए इन्होंने बाजार नियंत्रण प्रणाली को भी शुरू किया था। कौन? अलाउद्दीन खिलजी। इस बात को आपको याद रखना है। और अस्थायी सेना और अस्थायी जो सेना को वेतन देना, ये सभी अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ही शुरू किया गया था। इस बात को आपको याद रखना है। और राजस्व सुधारों, भूमि का नापा जो माप किया जाता था, राजस्व सुधारों को भी सर्वप्रथम अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा ही चला गया था। तो ये सारे पॉइंट इस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको याद रखना है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, क्योंकि gk का उतना समय क्या लेंगे ना, जो मेन मेन बात है उसको बताते चलते हैं, आगे बढ़ते चलते हैं। क्वेश्चन है विजयनगर साम्राज्य, ये मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। बता दें विजयनगर साम्राज्य ये कहाँ पे है? विजयनगर तो ये कर्नाटक राज्य में। विजयनगर कहाँ है? कर्नाटक में। और कर्नाटक राज्य का अभी हाल ही में इकतीसवां नया जिला बना है विजयनगर ही। तो आप एग्जाम में पूछ लिया जाएगा कि जो कर्नाटक राज्य के अभी हाल फिलहाल में एक नया जिला का निर्माण किया गया, बनाया गया है, उस जिला का नाम कौन सा और किस नंबर के हैं? तो बता दें कर्नाटक का जो इकतीसवां जिला बना है, इकतीसवां जिला वो विजयनगर ही बना है। इस बात को आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन में ही कहा रहा है जो विजयनगर साम्राज्य है तो पहली बात किस राज्य से संबंधित है? कर्नाटक राज्य से संबंधित है। तो विजयनगर साम्राज्य में कुल चार वंश ने शासक किए थे। कितने वंश ने? चार वंश ने शासक किए थे। कौन कौन? संगम वंश, रुकिए एक पेज ही ले लेते हैं। संगम, संगम सालुभ, संगम वंश, सालुभ वंश, तुलुभ वंश और उसके बाद अरविडो वंश। कौन? अरविडो वंश। ये चारों वंश कर्नाटक के विजयनगर साम्राज्य में शासन किए थे। कौन कौन? संगम वंश, सालुभ वंश, तुलुभ वंश, अरविडो वंश। और इस क्वेश्चन में कह रहा है कि विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो बता दें विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी थी। कहाँ थी? हम्पी थी। इस बात को आपको याद रखना है, हम्पी। उसके बाद विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने किए थे? विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर बुक्का, दो भाइयों ने मिलकर किए थे। हरिहर बुक्का, हरिहर बुक्का तुंगभद्रा नदी के किनारे, तुंगभद्रा नदी के किनारे हरिहर बुक्का दोनों भाइयों ने मिलकर तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी। सारे पॉइंट को याद रखना आपको, ताकि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल हो सके।
हाँ तो फ्रेंड्स इस इस क्वेश्चन से रिलेटेड सारे क्वेश्चन को आपको याद रखना है। विजयनगर साम्राज्य चार वंश शासन किए थे और सबसे इसका महानतम शासक कौन थे? कृष्णदेव राय। ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछता है कि विजयनगर साम्राज्य के सबसे महानतम शासक कौन थे? विजयनगर साम्राज्य के सबसे महानतम शासक ये नागर हो गया, नगर। तो कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय सबसे महान शासक थे विजयनगर साम्राज्य के। इस बात को भी आपको याद रखना है। इस ये क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, यानी कि हम्पी। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी हम्पी। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि टोडरमल किससे संबंधित है? बता दिए अकबर के जो नवरत्न थे उसमें से एक थे, ये वित्त मंत्री थे। टोडरमल अकबर के नवरत्न में से एक थे और ये वित्त मंत्री थे। और ये किस विभाग से संबंधित थे? सैनिक कार्य से, चित्रकारी से, या भवन निर्माण से, या भूमि सुधार से? बता दें इसका सही आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, भूमि सुधार के कार्य से संबंधित थे टोडरमल और ये अकबर के वित्त मंत्री थे। इस बात को आपको याद रखना, अकबर के नवरत्न में से भी एक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिवाजी के शासनकाल में चौथ क्या थी? ये मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। चौथ बहुत बार एग्जाम में पूछ लिया गया है कि जो शिवाजी के शासनकाल में जो चौथ हुआ करते थे वो क्या थे? एक कर थे या मंत्री थे, पैदल सेना थे, सैन्य प्रधान थे? बता दे एक प्रकार का टैक्स थे, कर थे। क्या थे? चौथ क्या थे? एक प्रकार का कर थे। आपको याद रखना है। इसका सही आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, एक कर था चौथ शिवाजी के शासनकाल में। तो फ्रेंड्स अब चलते हैं अगले क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन का आंसर को आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना, जैसा कि हम प्रत्येक सेट में एक क्वेश्चन देते हैं लास्ट में, और इसका आंसर को आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना होता है। तो क्वेश्चन पहले देख लीजिए, गुरु गोविंद सिंह जो थे सिख धर्म के किस नंबर के गुरु थे? प्रथम थे या द्वितीय थे या सातवें थे या अंतिम गुरु थे? इस क्वेश्चन का आंसर को आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स आज का क्वेश्चन बस यहीं तक था, सारे क्वेश्चन को बहुत ही डिटेल से बता दिया। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए तथा मेरा यूट्यूब चैनल crazy Gs adda को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching video, धन्यवाद। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।